है ग्रिफ एक दिन वो ब्रह्म लोग गया और बड़ी चालाखी से उसने ब्रह्म देव से चारोवेद पराथ कर ली और जाके समुत्र में चुप गया चुंकि सारा ग्यान वेदों में नहीं थे इसलिए संसार से सारा ग्यान चला दिया जब अग्यानता का अंदकार फैलता है तो अधर्म बढ़ने लगता है अग्वान विश्नु सब देख रहते हैं उन्हें ग्याद था कि शीग्रिव प्रित्वी लोग पर प्रले आने वाला है और एक्रिव के साथ चारो वीद भी लुप्त होने का भैता को म्रह्म देव श्रीजिन करता है प्रीदों के आभाव में उनर जनम की प्रक्रिया को पुनस्थापित करना अत्यांत कटित इसलिए पहेक्रिव से उन वेदों को पुने प्राप्त करना अनिवार रहे था तो भगवान विश्णु ने क्या किया भगवान विश्णु ने मत से रूप धारन किया वो एक मचली बने और नदी में अउतरित हुए राजा सत्यवरत स्नान कर रहे थे एक चोटी सी मचली उनके हाथ में आ गए इसनी चोटी मचली भगवान विश्णु हाँ राजा सत्यवरत उस मचली को जल में छोड़ने जाही रहे थे कि उस मचली ने बड़ी मचलीयों का भय जदाते हुए उनसे विनेति की उनसे कहा कि वो उसे अपने साथ ले चले राजा सत्यवरत अध्यंत दयालू थे मचली को अपने कमंडल में शरन दे दी और अपने महल मिले किंटो रात भर में मचली इतनी बड़ी हो गए कि कमंडल में रह पाना उसके लिए संभव्य नहीं था और उसका बढ़ा अकार देखनी के पस्चारで राजा सत्यवरत ने उसे कमंडल में से निकाल कर एक मटकी में. डाल दिया मटके में डालने के पश्चात उसका आकार पुनाय बढ़ा होगी तो राजार सत्य वरत ने उसे मटके में से निकालकर एक सरोवर में रख दिया कि तोसी रात । सरूव में रखने के पस्चात भी उसका अकार इतना बढ़ा होगे कि उसे नदी में रखना भढ़ा किन्तु नदी में रखने के पश्चाट में उसका आकार पुना बढ़ाओ और इतना बढ़ा होगे कि यदि उसे महासागर में नहीं रखा जाता तो उसके मित्यों निश्चित्ते ताजा सत्य प्रत उसे महासागर की ओर ले कि राजा सत्य प्रत तपस्वी ज्यानी थे उन्हें आबास हुआ कि ये कोई साधारन मचली नहीं कि स्वायम शाक्षाद बगवान विश्णु ही है बगवान विश्णु राजा सत्य प्रत की उतारता से अत्यंत प्रसंद थे इसलिए उन्होंने दाजा सत्य प्रत को मत से रूप धारन करने का कारण बताया साथ ही उन्होंने सत्य प्रत से कहा कि आज से साथवे दिन प्रलय आएगा समस्त प्रत्वी जल में समा जाएगा किन्तों आप सब तरिश्यों के साथ साथ अनाज वह नस्पतीव अशुदों की प्रत्येक प्रजाती के बीज और प्रत्येक पशु का एक एक जोड़ा लेकर एक विशाल नौका में सवार होकर मेरी प्रतीक्षक कीजेखा केवल एक स्थान ऐसा होगा जिसकी उचाईयों कुछ चल्चो नहीं पाएगा मैं लोटूँगा और आपको वान लेकर चलूँगा ऐसा कौन सा स्थान था इमार ले पर अर्था तुम्हारी माता के पिता हिमामाद फिर क्या हुआ ऐसा कहके बगवान विश्णू समोत्र में चलेगे और अपने मत से रूप में उन्होंने हिक्रिव को उन्ठोंड निकारा उस दुष्ट का बद्द करके पेदों को पुना प्राप्द कर लिया तो क्या प्लेने आया हाँ ठीक सात्वेद किन्तु बगवान विश्णू के आदेश अनुसार ताजा सत्य उरत एक विशाल नौका में उनकी प्रदीक्षा कर रहे थे तभी विश्णू जी एक सीन्ग वाली विशाल स्वर्नमत्सरूप में प्रकटू नौका को मत्स्य से भांधते ही तू सर्पराज वासूवी का प्रयोग किया दिया और विश्णू जी ने अपने वजन अनुसार उन सब को हिमाले तक सुरक्षित पहुचाया ताकि प्रलह के बश्चार्थ वीदों के आधार पे संसार पुना बसाया जा सके राजा सत्यवरत मनु कहला है मनु अर्थाद माना उचादी के प्रणजनक इसी प्रकार भगवान विश्टू ने ना केवल वेदों को पुना प्राब्द करें अब तो समझ संसार का कल्यान भी अर्थाद भगवान हर संक्रत में अपने भक्तों की सायदा अवस्यो करते है करते है